एक पक्ष कह रहा है कि दमंग ने अतिकर्मन करके निर्माण किया है तो भही दूसरे पक्षे ने अपनी बखु को आगे करते हुए शेत्र के लोगों पर छेड़ चाड़ और रूट का आरोप लगा दिया है गरसल जहासी के महुरानीपूर कोतवाली शेत्र अंतरगत्र रानी नगर के महला गंज में इस्थित हुलकी माता मंदिर के पास रहने वाले लोगों ने अतिकर्मन की शिकायद की थी इसको लेकर आज उच्चा दिकारियों के निर्देशन पर तहसिलदार अजय कुमार मौरिया के तोरह इस्थल ये निरेक्षण किया गया गोर्तलग है कि महला गंज के कुछ लोगों ने एस्थियों को शिकायती पत्र देकर अफगत कराया था कि महले का एक व्यक्ति मंदिर के पास अबयद निर्बाड कर रहा है इसे मंदिर का परिक्रमा इस्थल पाधित हो रहा है महला गंज के दरजनों लोगों के द्वारा हुलकी माता मंदिर पर अजिकरमन की शिकायत पर तहसीलदार अजयकुमार मौर्या लेगपाल बिर्जेंद कुमार खरे वा राज़त सु विभात के कर्मचारियों के द्वारा इस्थल का निरेक्षण किया गया निरेक्षण के द्वारान मंदिर के आसपास रहने वाले लोगों एवों शिकायत करताओं के पर पत्र देखी गए तो द्वारान तहसीलदार ने बताया कि वैचांच रपोर्ट बना कर अधिकारियों को प्रेशित करेंगी अधिकारियों के निर्देशन पर आगे की कारवाही की जाएगी दो-तीन दिन में रिपोर्ट प्रेशित की जाएगी इस मामले में नगर पंचायत से नक्सा की जाचकर यदि मंदिर की जमीन के पास अवैद अतिक्रमन पाये गया तो कानूनी कारवाही भी अवल में लाई जाएगी इसी मामले में गंज निवासी व्यक्ति द्वारा पुलिस को प्रार्थना पत्र दिया गया था कि महले के एक दर्जन से जादा लोग उसके घर में गुसे और उन्होंने उसकी बहु के साथ छेड़ खाने की और लूट की है भी आज जब तेहसिलदार की गाड़ी निर्माड स्थल पराई तो कई महिल आए वापूरुस एकत्रित हो गया और उन्होंने तेहसिलदार की गाड़ी को रोक लिया उन्होंने बताए कि निर्माण करता द्वारा अचिकर्मण को रोकने को लेकर यह सड़े अंदर रचा जा रहा है जो फुलिस को शिकायत की गई है वो पूरी तरह से जूटी और निराधार है शिकायत मिली थी मंदीर पे जो परिकर्माव मार को अचिकर्मार से ततला कर दिया गया तो उसको हमने देख लिया है और इसकी एक रिपोर्ट बनाके तीन दिन में दे देंगे और बाकी साहब इस जिन साफिसरा करेंगे अच्छाद कारेंगे और इसका नक्से से मिलाएंगे वाले नगर पंचायत वाले जरड़ा बाइस तो लोग निकल नी पाते हैं तो बस इतने एक बेख जोड़ दूगास अच्छा पंचायत जोड़ गई उस्के पंचन की भी पात नि माने गई मौरानीपुर से रभी परिहार की रिपोर्ट